कि हेल्थ tv.com के यूटुब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं जो लोग हेल्थ tv.com पे पहले वारा आए हैं वह हेल्थ tv.com YouTube को सब्सक्राइब करें शेयर करें कमेंट करें लाइक करें दोस्तो हेल्थ tv.com के द्वारा दिया गया किसी भी रिव्यू प्रोडेक्ट रिव्यू को यूज करने से पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें हेल्थ tv.com के टीम आप तक सिर्फ अपना सेल्फ एक्सपरियंस रिव्यू पहुंचाती हैं दोस्तो आज मैं उन मह के लिए रिव्यू लेकर आया हूं जो महलाएं अपने स्कीन को अपने स्कीन को निकारना चाहते हैं बीूटिफुल होना चाहते हैं गलो कराना चाहते हैं और संदरheen ओना चाहते हैं तो आपके लिए ही आज यह रिव्यू लेकर आया हूं जो कि बहुत ही सस्ता और बहुत ही अच्छे क्वालिटी के क्रीम के बारे में रिव्यू देने वाला हूं जो आपके स्कीन को यूबी क्रीनों से होने वाले स्कीन को प्रोटेक्ट करता है इसके यूज़ करने के बाद आपको किसी भी लोशन या मोशन की जोट नहीं परेगा किसी भी स्कीन की जोट नहीं परेगा ये आपके स्कीन को अंदर से निखा रहेगा आपके स्कीन को अंदर से ब्यूटिफुल करेगा मेलाजमा, छाईया, कोलाजमा, पिगमेंशन पर काम करेगा और 100% काम करेगा, इस किन को निकारेगा यू भी कीरन से होने वाले, आपके स्क्रीम को किरने से बचाएगा तो दोस्तों आप इस चेनल को सबस्क्राइब कीजिए, सेर कीजिए, कमेंट कीजिए लाइक कीजिए और चलिए चलते हैं दोस्तों मैं बाद इस क्रीम के बारे में पहले इंग्रिजन्स की बात कौनों तो इसमें मुख्य इंग्रिजन्स है वो है मलवेरी मलवेरी का काम होता है स्कीन लाइटिंग करना एंटी एजिंग को कम करना दूसरा जो इसमें इंग्रिजिन्स है वो है लिक्वराइस रूट जिसका काम होता है नेच्वल तरीके से एंटी माइक पोर्वेर लिल करना और एंटी इंफलेशनरी को कम करके स्कीम को निखाना और विटूफल करना तीसरी इसमें जो मुख्या है वो है विटाविन B3 विटाविन B3 उसका काम होता है आपकी स्कीम को गलो करना आपके स्कीम को बाइनेच्वल तरीके से गलो करता है अंदर से स्कीम को बूस्ट करता है वो आपके कॉलेजिन स्कीम को बूस्ट करता है आपके स्कीम में जो और टॉन लुक स्कीन परदान करने में मरत करता है इसमें चौथी चीज जो है वो है SPF 50 जिससे जो संद से होने वाले आपकी स्कीन जो खराब हो जाते उससे आपकी स्कीन को प्रोटेक्ट करता है यानि इसके बाद आपको किसी भी संद स्क्रीन को लगाने की जोरवत नहीं प कर सकते हो दोश्तों इसमें अपलाई इस क्रीम को अपलाई कैसे करना है दोश्तों सबसे पहले आप अपने स्कीन को क्लीन कर लेना है अच्छे फेस्वास से उसके बाद अपने स्कीन को थोरा सा रफ होने दीजिए थोरा सूखने दीजिए उसके बाद आप अपने स्कीन प आप अपने स्कीन को अच्छे फेस वास से अपने क्लीन कर लीजी और दोस्तों यदि आपके स्कीन पर ज्यादा लग जाती है यह क्रीम तो आप इसे कोटन से भी थोड़ा सा रिमूग कर सकते हो दोस्तों इसमें SPF 15 है जो आपके स्कीन को प्रोटेक्ट करता है तो सने स्कीन क्स्क्राइब के बारे में यह आपके स्कीन को टान परदान करता है आपके स्कीन को लगाने के भाद वो हो जाएगी दोस्तों इस क्रिम से रिगार्डिंग यदि आपके कोई क्वरीज है तो कमेंट कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और हिट दा बैल बटन जिसे नोटिफिकेशन मिल जाए दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलिए अगला वीडियो मेरा मैं के लि अले किलिम करे बीडियों